सब्सक्राइब करो लाइफ एट टीचिंग को और पेल आइगन को प्रेस करो कम्पूटर की हर जानकारी सबसे पहले पाने के लिए आज हम इस सारे सीटी बुक का चेप्टर नमबर टैन जिसके नाम है MS Excel एडवांस की भर में जानेंगे इसमें MS Excel से संब्दित सभी एडवांस लेवर की क्योंस आपको मिलेंगे और इस बुक के सभी चेप्टर की वीडियो आपको लाइफ टीचिंग पर मिलते रहेगी तो दोस्तों बने रहे हैं आप हमारे साथ क्योशन नमबर वन MS Excel में फॉर्मला बार में लिखी गई वह है वैल्यू क्या कलाती जिसे हम चेंज नहीं कर सकते एंस्वर कॉंस्टेंट नेक्स्ट क्योशन नमबर टू MS Excel में वी लुक को फंक्शन का यूज किया जता है एंस्वर उससे समंदित रिकोर्ड के लिए नेक्स्ट क्योशन नमबर ट्री यदि आपको MS Excel में कॉलम ए और बी के बीच में त्री कॉलम इंसर्ड करनी है तो आप करेंगे एंस्वर स्लैक्ट बी नेक्स्ट क्योशन नमबर फोर MS Excel में एक फंक्शन के अंदर दूसरी फंक्शन को जाना जाता है एंस्वर नेस्टर्ड फंक्शन नेक्स्ट क्योशन नमबर फाईव MS Excel में कौन सी सिंबल का मतलव डिवाइड होता है एंस्वर डी आई वी का नेक्स्ट क्योशन नमबर शिक्स MS Excel में सेल में करन्ड डेट एंटर करने की शॉटकट की बताईए एंस्वर गंट्रोल प्लस सेमी कॉलन नेक्स्ट क्यूशन नंबर सैवन में सेलेक्टड कॉलन को डिलेट करने की शॉटकट की बताईए एंस्वर गंट्रोल प्लस हाइफ़न दोस्तो वेशे इसे हिंदी के इंदर जो यह आप मार्क्स देख रहे हो वेशे से हिंदी में बोलते हैं योज्जक चिन नेक्स्ट क्यूशन नंबर एट MS Excel में एक चार्ट में इसमें से क्या क्या होता है एंस्वर ओल आफ दीस यह सब भी चार्टे के अंदर होती है नेक्स्ट क्यूशन नंबर नाइन MS Excel में चार्ट में लिजन्ड क्या शो करता है answer चार्ट पर प्रत्य एक डेटा सिरीज किस कलर में शो होगी next question number 10 MS Excel में चार्ट में डेटा लेबल क्या शो करती है answer डेटा पॉइंट के वास्तिविक वेल्यू को next question number 11 MS Excel में लाइन चार्ट का यूज किस के लिए किया जाता है answer समय के साथ प्रवर्तन दिखाने के लिए next question number 12 MS Excel में कौन से चार्ट में पॉजिटिव वेल्यू की जरूरत पड़ती है answer पाई चार्ट के अंदर next question number 13 MS Excel में कौन से चार्ट का यूज शेरों के कीमत का वर्वर्डन करने के लिए किया जाता है answer stock chart का next question number 14 MS Excel में कौन से मिनीचर के अंदरगत एक नए प्रकार के चार्ट पर स्थूद किया है जिसे हम एक सालमियत समायोजित कर सकती है answer spark line next question number 15 MS Excel में इसमें से कौन से spark lines नहीं होती है answer radir next question number 16 MS Excel में कौन से future का use unknown यानकी एग्यात value का विसिलेशन करने के लिए किया जाता है answer goal sick का next question number 17 MS Excel में कौन से method का use data एंटर करने के लिए नहीं किया जाता answer escape की का use करके next question number 18 MS Excel में comment इंसर्ड करने को बोला जाता है answer smart tip next question number 19 MS Excel में कौन सा value data type नहीं होता answer label next question number 20 MS Excel में इसमें से कौन सा absolute cell reference नहीं है answer answer B next question number 21 MS Excel में chart इंसर्ट करने पर इसमें से कौन सी टूल बार स्क्रीन पर छो होती है answer all of these next question number 22 MS Excel में row की default width कितनी होती है answer 15 points next question number 23 MS Excel में सेस्वल निकालने के लिए कौन से फंक्शन का use किया जाता है answer answer mod mod next question number 24 MS Excel में सीट का default view होता है answer normal view next question number 25 MS Excel में निवर फॉर्मला का result क्या होगा answer 3 दोस्तों इस फंक्शन को आप लगाए अपने computer के इंदर और चेकीजिए answer next question number 26 MS Excel में current date दिखाने के लिए कौन से फॉर्मला का use किया जाता है answer today का next question number 27 MS Excel में pivot table और pivot chart का विसलेशन दिखाने के लिए किस option का use किया जाता है answer slicer का next question number 28 MS Excel में हमें किसी cell में data किसी condition के according रखना है तो हम किस option का use करेंगे answer data validation का next question number 29 MS Excel में किसी cell को filter करने की shortcut की बताइए answer control shift L दुस्तों यहाँ पे गुमाके आपको filter की ही shortcut की पूछी गई है तो आप confused मत हो जाना next question number 30 MS Excel में worksheet में row और column को स्तीर करने के लिए किस option का use किया जाता है answer freeze pens का next question number 31 MS Excel में निवन फॉर्मला का आर्टपूट क्या होगा answer c next question number 32 MS Excel में consent net formula का use के जाता है answer दो या दो से अधिक टेक्स्ट को जोडने के लिए next question number 33 MS Excel में print area का use किया जाता है answer print के लिए area decide करने के लिए MS Excel को zoom कितना परतिसत होता है answer 437 next question number 35 MS Excel में इसा formula का नाम बताईए जो current date or time बताता है answer now दुस्तो now के इंदे तो आप current date or time दोनों दिखा सकते हो अगर आपने only date दिखानी है तब आप यूज़ कर सकते हो today का आपको इस lesson के कितने questions आते हैं मुझे जरूर बताना आपका एक महत्तपूर लाइक मेरी आत्मा को त्रिप्त करेगा और यह वीडियो अपने उस friend को जुरूर शेर करना जिसे आप आरे सेट में फूल माक्स के साथ पास होता देखना चाहते हो अगर आपके आत्मा भी प्यासे के computer ज्यान की तो life by teaching को subscribe करो और उस बैल बाले आइकोन को दपा दो अगर आपने अभी तक मुझे instagram पर फोलो नहीं किया तो description में link है जाओ और करो मुझे follow तब तक के लिए मैं भी जा रहा हूँ आप के लिए लेने एक और interesting वीडियो पर रहा हूँ